नमस्कार दोस्तों, Technical masti चैनल पर आप सभी का स्वागत है और यहां पर मैं करता हूं मोबाइल फोन्स की unboxing और comparison, जिससे आपको एक नया स्मार्टफोन परचेज करने में कोई दिक्कत ना आए। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं vivo Y series के दो सस्ते बजट रेंज में मिलने वाले स्मार्टफोन, जिसमें पहला स्मार्टफोन हमारे पास है Vivo Y02 और दूसरा स्मार्टफोन Vivo Y01। तो इन दोनों स्मार्टफोन की unboxing और comparison करेंगे एक साथ, नजर डालेंगे basic features, look design, camera पर देखेंगे कैसे रहते हैं ये स्मार्टफोन आपके लिए। सबसे पहले दोनों स्मार्टफोन के प्राइस हम जान लेते हैं। तो Vivo Y01 सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपको ये स्मार्टफोन मिलेगा, जिसमें आपको मिलेगी two G B RAM, thirty two G B का इंटरनल स्टोरेज, रियर में एट मेगापिक्सल, फ्रंट में फाइव मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, बैटरी फाइव थाउजेंड एम एच की। वहीं Vivo Y02 हजार रुपए ऊपर आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का आपको मिलेगा और इसमें आपको three G B RAM, thirty two G B का internal storage, rear camera eight megapixel, front camera five megapixel, battery five thousand M H की। इसके अलावा क्या-क्या दिया गया है दोनों स्मार्टफोन में खास, आगे हम वीडियो में देखने वाले हैं, तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब का बटन नजर आएगा, उसको दबा दीजिए, बगल में बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए। ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूं। तो शुरुआत करते हैं Vivo Y02 से। सबसे ऊपर रखा हुआ मिलता है स्मार्टफोन, जिसे हम रखेंगे फिलहाल साइड में। अंदर एक 12 मंथ का warranty card, quick start guide, user manual, cover आपको इसके साथ नहीं दिया गया है, वो आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा। इसके बाद 10 वोल्ट का चार्जर अडेप्टर 5 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग के साथ आपको इसमें मिल जाता है। और यूएसबी केबल देखें तो इसमें आपको नॉर्मल माइक्रो यूएसबी केबल दी गई है। केबल की लेंथ और क्वालिटी बढ़िया है, लेकिन टाइप सी होनी चाहिए थी। अब आते हैं Y01 पर, जहां सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स जिस पर Vivo की ब्रांडिंग की गई है। अंदर यहां भी आपको 12 मंथ का warranty card, quick start guide, user manual और फोन को सेफ्टी देने के लिए एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का कवर मिल जाता है अच्छी क्वालिटी का। इसके बाद स्मार्टफोन इसे भी रखते हैं फिलहाल साइड में। अंदर I M E I stickers और अंदर देखें तो यहां भी बिल्कुल सेम एक चार्जर अडेप्टर मिल जाता है 10 वोल्ट का 5 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग के साथ। और यूएसबी केबल यहां भी बिल्कुल सेम माइक्रो यूएसबी केबल दी गई है। दोनों smartphone type C USB cable आपको नहीं देते हैं। और अब दोनों स्मार्टफोन को रैपर से आजाद कर लेते हैं और ये रहे दोनों स्मार्टफोन जिनका फ्रंट लुक कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। दोनों पर आपको ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है, स्क्रैच गार्ड भी पहले से लगा हुआ मिल जाता है। इन हैंड फील दोनों ही स्मार्टफोन आपको हाथ में काफी कंफर्टेबल फील होंगे, काफी स्लिम और लाइट वेट है दोनों ही स्मार्टफोन। काफी अच्छे से आप दोनों स्मार्टफोन को हाथ में कैरी कर सकते हैं। और ये रहे दोनों स्मार्टफोन के बैक पैनल। दोनों स्मार्टफोन में आपको प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट बॉडी मिलती है, लेकिन अलग अलग बैक पैनल नजर आ रहे हैं। सबसे पहले Y02 का बैक पैनल आपको दिखा देते हैं। तो बिल्कुल फ्लैट बैक पैनल यहां पर दिया गया है, जहां पर आपको ग्लोसी प्लस मैट फिनिशिंग का मिक्सअप देखने को मिल जाता है, जो काफी अच्छा लग रहा है। नीचे Vivo की ब्रांडिंग भी अच्छी लग रही है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कलर्स यहाँ पर काफी अच्छे आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसे लाइट रिफ्लेक्ट हो रही है तो यहाँ भी आपको काफी अच्छे कलर्स नजर आएंगे जो काफी कमाल के लग रहे हैं। बाकी कैमरा सेटअप यहाँ पर काफी यूनिक सा बनाया गया है, एक बड़ा सा लेंस जिसके अंदर कैमरा और एलईडी फ्लैश लाइट समाये हुए हैं और यहाँ सिर्फ एक कैमरा दिया गया है जो है 8 मेगापिक्सल का। और कैमरा के जो आसपास की बाउंड्री है वहां पर आपको रेनबो कलर्स का काफी अच्छा मिक्सअप देखने को मिल जाता है, ये भी अच्छा लग रहा है। वहीं Y01 का बैक पैनल आपको दिखाएं तो नॉर्मल सा ये बैक पैनल है, कॉर्नर इसके कर्वी है, vivo की ब्रांडिंग और हल्के हल्के रिजेस महसूस होंगे इस पर, स्क्रैचेस कम आएंगे, ग्रिप अच्छी बनी रहेगी। ऊपर जो कैमरा सेटअप है यहाँ पर अलग दिया गया है, सिंगल कैमरा यहाँ भी मिलता है 8 मेगापिक्सल का with LED flash light. Front में दोनों स्मार्टफोन 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा ड्रॉप नॉच के अंदर दे रहे हैं। दोनों स्मार्टफोन के कॉर्नर भी आपको डिफरेंट ही नजर आएंगे, बिल्कुल फ्लैट कॉर्नर के साथ आता है Y02 और राउंडेड कॉर्नर के साथ Y01 आता है, जहां राइट साइड में आपको पावर ऑन की प्लस वॉल्यूम रॉकर्स दिए गए हैं, लेकिन फिंगरप्रिंट सेंसर नजर नहीं आ रहे हैं, यानी कि दोनों स्मार्टफोन में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं मिलेगा। ऊपर की साइड आपको स्पीकर ग्रिल मिल जाता है Y02 में, जो नीचे से निकाल के बस ऊपर फिट कर दिया है। आपको लगेगा कि डुअल स्टूडियो स्पीकर तो नहीं मिल रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। इसके अलावा सिम ट्रे आपको Y01 में ऊपर की साइड दी गई है और Y02 में लेफ्ट साइड में दी गई है। और दोनों स्मार्टफोन पर दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड एक साथ लगा सकते हैं। मोबाइल के बॉटम में आपको 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर ग्रिल Y01 में आपको नीचे की साइड मिलता है। अब दोनों स्मार्टफोन की पावर को तो पहले ही हमने ऑन कर लिया था और दोनों की जो ब्राइटनेस है इसे भी 100% कर लेते हैं ताकि डिस्प्ले और अच्छे से हमें नजर आ जाए। तो ज्यादा बेस्ट कलर मुझे Y02 के लगे, यहाँ पर ब्राइटनेस थोड़ी सी ज्यादा Y01 में लग रही है, जबकि Y02 में आपको ब्राइटनेस के साथ साथ कलर्स भी बेटर मिल जाते हैं। करीब से भी आपको दिखाते हैं तो दोनों स्मार्टफोन में आपको काफी अच्छी डिस्प्ले क्लैरिटी देखने को मिल जाएगी। आइकन बिल्कुल सेम टू सेम है और एज और बेजल्स को देखिए, कॉर्नर और ऊपर से काफी थिक बेजल्स हैं, लेकिन नीचे चिन थोड़ी सी ज्यादा हमें नजर आ रही है। दोनों स्मार्टफोन में 550 निट्स की ब्राइटनेस आपको मिलती है। आउटडोर भी आप दोनों स्मार्टफोन का यूज इजीली कर सकते हैं। स्क्रॉल अप करते ही आपको यहाँ पर सारे के सारे एप्लीकेशन नजर आएंगे। फ्री इंस्टॉल ऐप दोनों स्मार्टफोन में दी गई है। अनवांटेड ऐप्स को फोन से रिमूव करके प्ले स्टोर से अपनी पसंद की ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा दोनों स्मार्टफोन में आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। टच दोनों का काफी स्मूथ और फास्ट मिल जाता है। अब बात करते हैं डिस्प्ले की, तो दोनों ही स्मार्टफोन में आपको मिलेगी 6.51 इंच की H D plus I P S L C D, जिसका एस्पेक्ट रेशो है ट्वेंटी टू नाइन।
स्क्रीन रेजुलेशन 720 इंटू सिक्सटीन पिक्सल और पिक्सल डेंसिटी 270 पीपीआई की मिलती है। दोनों की हाइट भी बिल्कुल सेम है, 163.9 मिलीमीटर की हाइट के साथ आते हैं दोनों स्मार्टफोन, लेकिन थिकनेस अलग अलग। 8.2 mm की थिकनेस अब Y01 में और 8.4 mm की थिकनेस आपको Y02 में मिलती है और वेट भी अलग अलग। Y01 का वेट है 178 ग्राम और Y02 का वेट है 186 ग्राम। दोनों के अंदर 5000 mAh की बैटरी लगी हुई है। और अब हम दोनों स्मार्टफोन की जो सेटिंग है उसे करेंगे ओपन और यहां पर देखेंगे सेटिंग के अंदर आपको क्या-क्या दिया गया है। तो अंदर जो इंटरफेस है लगभग दोनों स्मार्टफोन का आपको एक जैसा नजर आएगा, जहां आपको पूरा स्क्रॉल डाउन करने पर सबसे नीचे अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है, इसे हम ओपन कर लेते हैं। तो यहां पर आपको फन टच अलग-अलग मिलते हैं। फन टच ओएस 11 मिलता है आपको Y01 में और फन टच ओएस 12 मिलता है Y02 में। ऑक्टा कोर प्रोसेसर आपको दोनों स्मार्टफोन में दिए गए हैं, लेकिन अलग-अलग चिपसेट के साथ। यहाँ पर Vivo Y02 में 2 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिलता है और चिपसेट MediaTek Helio P22 का। वहीं Y01 में आपको 2.3 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और चिपसेट MediaTek Helio P35 का दिया गया है। दोनों बेस्ड है 12 nm के फैब्रिकेशन पर। ग्राफिक दोनों में पावर VR G8320 के आपको मिलेंगे। रैम यहाँ पर अलग अलग थ्री जीबी रैम के साथ आता है Y02 और टू जीबी रैम के साथ आता है Y01। दोनों में L P D D R four X की रैम दी गई है और स्टोरेज बिल्कुल सेम थर्टी टू जीबी का दिया गया है। एक्सपेंडेबल मेमोरी दोनों में वन टेराबाइट तक बढ़ा सकते हैं और storage type E M M C five point one का दिया गया है दोनों स्मार्टफोन में। इसके बाद हम दोनों स्मार्टफोन का कैमरा भी टेस्ट करेंगे। तो एक छोटी सी नजर दोनों स्मार्टफोन के कैमरा पर डालते हैं। तो यहाँ पर हमने दोनों स्मार्टफोन के जो कैमरा है उन्हें नॉर्मल मोड में ऑन कर लिया है और अब आपको कैमरा दिखाते हैं। एक बार यहाँ पर जूम कम कर लेते हैं। तो ये रहे दोनों स्मार्टफोन के कैमरा, कोई भी अंतर यहाँ पर नजर नहीं आ रहा। हल्के से कलर बेटर लग रहे हैं Y01 के, करीब से भी आपको दिखाते हैं। तो एक एक पिक्चर क्यों ना कैप्चर की जाए ताकि हमें अच्छे से डिटेल से देखने को मिल जाए दोनों स्मार्टफोन के कैमरा से ली गई पिक्चर। तो ये हमने यहाँ पर थोड़ा परमिशन दे देते हैं। तो अब यहाँ पर आपको करीब से दिखाते हैं। तो ये रही दोनों स्मार्टफोन से ली गई पिक्चर। तो पिक्चर क्वालिटी में ज्यादा कोई अंतर आपको नजर नहीं आएगा, लगभग एक जैसी क्लैरिटी आपको दोनों स्मार्टफोन के कैमरा से मिलती है। और जूमिंग पावर को भी देख लेते हैं। तो दोनों स्मार्टफोन से only four X zoom support आपको मिलता है और ये रहे दोनों स्मार्टफोन के फोर एक्स जूम क्लैरिटी। तो यहाँ पर थोड़ी सी जूम क्लैरिटी के मामले में Y01 में बेटर लग रहा है, बेटर जूम यहाँ पर Y01 का है, देख सकते हैं कलर फेड नहीं हो रहे हैं Y01 के, थोड़े से यहाँ पर अब जाके यहाँ पर कलर मेंटेन किए इसने, तो फिर भी बेटर क्लैरिटी तो यहाँ पर जूम होने के बाद Y01 की ही लग रही है। और वीडियो हम 720p में और 1080p में दोनों स्मार्टफोन से शूट कर सकते हैं। फुल एचडी में आप दोनों स्मार्टफोन से वीडियो शूट कर सकते हैं। टाइम लैप्स का ऑप्शन दोनों स्मार्टफोन में दिया गया है। इसके अलावा स्लो मोशन का ऑप्शन आपको दोनों स्मार्टफोन में नहीं मिलता है। कैमरा फीचर्स बहुत कम दिए गए हैं और ये रहा दोनों स्मार्टफोन का फ्रंट सेल्फी कैमरा, अभी वीडियो मोड में है और फ्रंट सेल्फी कैमरा मुझे काफी अच्छा लगा। प्राइस के हिसाब से दोनों स्मार्टफोन में काफी अच्छे सेल्फी कैमरा आपको मिल जाते हैं और यहाँ पर थोड़ी सी वाइटनेस ज्यादा और जो एक्चुअल कलर नजर आ रहे हैं हमें Vivo Y02 के कैमरा से नजर आ रहे हैं। और दोनों स्मार्टफोन में आपको 2x तक का जूम सपोर्ट भी मिल जाता है फ्रंट सेल्फी कैमरा में। तो कैमरा क्लैरिटी के मामले में दोनों ही स्मार्टफोन में बहुत ही बढ़िया कैमरा मिल जाते हैं प्राइस के हिसाब से, जबकि सिंगल सिंगल कैमरा मिलते हैं लेकिन क्लैरिटी काफी अच्छी मिल जाती है। तो फ्रेंड्स ये थे 8000 और 9000 रुपए की कीमत में आने वाले दो बहुत ही बढ़िया vivo के स्मार्टफोन। दोनों ही स्मार्टफोन अपनी विशेष खूबियों के साथ आते हैं, लेकिन दोस्तों दोनों स्मार्टफोन का जो प्राइस है मुझे थोड़ा सा हाई लगा। आजकल मोबाइल कंपनियों का कितना भयंकर कंपटीशन चल रहा है, प्राइस यहाँ पर कम हो रही है, फीचर्स ज्यादा मिल रहे हैं और यहाँ देखो यहाँ पर vivo अपने प्राइस पे बिल्कुल अड़ा हुआ है। नौ हजार रुपए की कीमत में आपको इसमें ना ही फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है, ना ही टाइप सी का सपोर्ट मिलता है। बिल्ड क्वालिटी बहुत ही कमाल की यहाँ पर दी गई है, काफी कमाल का लगा मुझे इसका कैमरा। बाकी तो आप सभी की पसंद मैटर करती है। दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताइए आपको इन दोनों स्मार्टफोन में से कौन सा स्मार्टफोन पसंद आया, कौन सा आप परचेज करना चाहोगे। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे आपको मोबाइल परचेज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली unboxing के साथ अगले साल 2023 में। दोस्तों आज के लिए हैप्पी थर्टी फर्स्ट।